Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे bteup के लेटेस्ट अपडेट के बारे में कि आप सभी का जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो 15 फरवरी से नहीं हो रहा है। इसको लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज़ वायरल हो रही है, तो उस न्यूज़ की क्या सच्चाई है और आप लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, उस गलती को आपको नहीं दोहराना है, उसके बारे में भी बात करूँगा। और आपका प्रैक्टिकल डेट क्या होगा उसके बारे में भी बात कर लूँगा, और Admit Card अब तक क्यों नहीं रिलीज हुआ है उसके बारे में भी बात कर लूँगा। साथ साथ नॉमिनल रोल नंबर जारी हो गया है उसके बारे में भी बात करूँगा, और सेंटर लिस्ट आ गई है कि नहीं उसके बारे में भी बात करूँगा। और आप सभी कहते हैं कि इन सब वीडियोस को ही आप डालते रहते हैं, तो फर्स्ट सेमेस्टर की तैयारी के बारे में भी कुछ बात करेंगे, सुपर टिप्स के बारे में बात करेंगे। तो ये पाँच से आठ मिनट आप सभी के लिए कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और जो स्टूडेंट्स को लगता है कि अब उनके पास टाइम नहीं बचा है, छः से सात दिन बचे हैं, तो उनको मैं बताना ज़रूरी समझूंगा कि आप सभी के पास बहुत टाइम बचा है और वीडियो को अंत तक देखेंगे तो उस टाइम को आप ज़रूर न्यूट्रलाइज कर पाएंगे। और इस बचे हुए छः दिन में आपको क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करके तैयारी करनी है उसके बारे में ज़रूर डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को ज़रा अंत तक आप देखेंगे तो कहीं, कहीं ना कहीं आप सभी उसका ज़रूर बेनिफिट ले पाएंगे। तो चलिए पहले डिस्कस करते हैं कि आप सभी के लिए जो एक न्यूज़ वायरल हो रही है जावेद मुस्तफ़ा के ट्विटर हैंडल पर कि आप सभी लोगों को सूचित किया जाता है कि पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं जो कि छः फरवरी से होनी थी, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के चलते विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं पंद्रह फरवरी के बाद ही होंगी, अतः आप सम सेमेस्टर की तैयारी कीजिए। ठीक है, तो ये आप सभी को पता चल पाया कि ये पूरी तरीके से फेक है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि यह तो मुझे पहले से ही पता था, तो बिल्कुल आप सभी को जो स्टूडेंट्स को पता है, मैं टेलीग्राम पे लगातार इस चीज़ को सेंड कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो टेलीग्राम से नहीं ज्वाइन हैं, तो उन्हें वीडियोस के माध्यम से बताना मैं ज़रूरी समझा। तो प्लीज़ जो स्टूडेंट्स देख रहे हैं कि उन्हें पहले से पता था, तो वो इस चीज़ को ध्यान से सुन लीजिए कि आप सभी का एग्जामिनेशन जो है वो पंद्रह फरवरी से नहीं है और छः फरवरी से one hundred one percent conduct होना ही होना है। तो आप इस चीज़ के बारे में सावधान हो जाइए कि एग्जामिनेशन एक बार फिर से पोस्टपोन्ड होगा। इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में चल रहा है कि एग्जाम फिर से पोस्टपोन्ड हो सकता है, क्योंकि सात जनवरी को पोस्टपोन्ड हुआ, फिर पच्चीस जनवरी को भी पोस्टपोन्ड हुआ, तो उनको लगता है कि फिर से एग्जाम पोस्टपोन्ड होने की उम्मीदें हैं। तो लेकिन आप सभी इस बारे में समझ लीजिए कि अब एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड होने का कोई, कोई भी चांस नहीं है। ठीक है, तो जो नेगेटिव कमेंट करते हैं कि आप यही चीज़ बार-बार क्यों रिपीट कर रहे हो, तो आप जैसे बच्चों का ही डाउट रहता है, इसलिए मैं बार-बार रिपीट करता हूं। तो प्लीज़ जो भी जानकारी आपको मैं दे रहा हूं उसके लिए नेगेटिव कमेंट मत कीजिए। अब बात करते हैं कि आपका Admit Card कब तक रिलीज होगा। ठीक है, तो Admit Card अभी तक क्यों नहीं आया है। ठीक है, तो Admit Card के लिए नॉमिनल रोल नंबर जारी कर दिया गया है, सेंटर लिस्ट के साथ आपका Admit Card रिलीज किया जाता है, जो हर बार का रूल होता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में ये डाउट चल रहा है कि Admit Card अभी तक नहीं आया है तो एग्जाम पोस्टपोन्ड हो सकता है। ठीक है, तो वो भी ध्यान से जरा सुन लीजिए कि Admit Card आया है कि नहीं आया है, एग्जाम पोस्टपोन्ड नहीं होगा।
क्योंकि बिना Admit Card के भी वो आपका एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। और Admit Card आपके एग्जाम के एक दिन पहले भी आता है, तो इस बारे में भी आप आश्वासित रहिए कि आपका एग्जाम कैंसिल नहीं होना है, ठीक है। चलिए, अब Admit Card क्यों नहीं आया है और कब तक आएगा, तो Admit Card आने में एक से दो दिन का वक्त लगेगा। मुझे लगता है कि Admit Card जो कॉलेज वालों ने बताया है, जो टीचर्स ने बताया है कि Admit Card तीन या चार तारीख तक आपके एग्जाम सेंटर पर अवेलेबल कर दिया जाएगा, मतलब आपके कॉलेज पर अवेलेबल कर दिया जाएगा। अब सेंटर लिस्ट की बात कर लें तो सेंटर लिस्ट तो सेंटर लिस्ट उन बच्चों को देखना होता है जो प्राइवेट या अर्ध सरकारी कॉलेज से होते हैं। अर्ध सरकारी वालों को भी नहीं देखना होता है, देखना होता है उन कॉलेज वाले जो प्राइवेट कॉलेज से होते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज वालों का सेल्फ सेंटर होता है और प्राइवेट कॉलेज वालों का गवर्नमेंट कॉलेज में सेंटर जाता है, ठीक है। वह उन्हीं के डिस्ट्रिक्ट में होता है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, वो समझ लीजिए कि उनके ही डिस्ट्रिक्ट के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज पर उनका सेंटर बनेगा, ठीक है। और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक वाले तो समझ लीजिए कि उनका सेंटर वहीं पर है, तो सेंटर के बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करेंगे एक और टॉपिक के बारे में, वो है प्रैक्टिकल डेट के बारे में। तो प्रैक्टिकल मैंने आप सभी को लास्ट टाइम भी बता दिया था कि प्रैक्टिकल आप सभी के एग्जामिनेशन के बाद होगा। जावेद सर ने ट्वीट किया था कि एग्जाम के पहले कंडक्ट कराया जाएगा, लेकिन मैंने कॉलेज से पूछा, टीचर से पूछा तो उन्होंने बता दिया, सीधा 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 कह दिया है कि आपका प्रैक्टिकल जो होगा एग्जामिनेशन के बाद होगा, ठीक है। तो आप सभी को भी पता चल गया होगा पूछने के बाद, बट जो स्टूडेंट्स के डाउट है तो बता दूं कि प्रैक्टिकल जो आपके एग्जाम के बाद होगा। और प्रैक्टिकल कब से होगा एग्जाम के बाद, मैं बता दूं कि चौबीस तारीख को आपका एग्जामिनेशन खत्म होगा bteup का, यानी चौबीस तारीख को सारे एग्जाम खत्म हो गए। आपका एग्जाम पंद्रह को खत्म हो जाएगा तो ये मैटर नहीं करता, आपका जो भी bteup का टोटल एग्जाम है वो चौबीस को खत्म होगा, तो चौबीस के बाद ही आपका शेड्यूल आएगा और उसके बाद ही आपका एग्जाम प्रैक्टिकल एग्जाम कंडक्ट कराएंगे। तो जो भी पंद्रह के खत्म हो जाएगा अपने घर भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इतनी बात हो गई। अब बात करते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर की तैयारी कैसे करेंगे, ठीक है। तो इस बार कैसे करेंगे, तो देखिए फर्स्ट सेमेस्टर की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के दिमाग में एक चीज़ नहीं रहना चाहिए कि अब मेरे पास टाइम नहीं बचा है, छः दिन बचे हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ। इस छः दिन में आप बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ फोड़ सकते हैं, ठीक है। तो अब आपके अंदर वो मोटिवेशन होना चाहिए कि मैं इस छः दिन को समझ लो कि बहुत हर चौबीस घंटे पूरे इंपॉर्टेंट है छः दिन के, ठीक है। तो इस वीडियो की एक जो मोटी है बताने बताने का कि आपका टाइम बहुत है आपके पास, बस आपको एक स्ट्रेटजी फॉलो करना है। मेरी स्ट्रेटजी को आप अपना लीजिए। उस स्ट्रेटजी में यह कहना चाहूँगा कि आप जितने भी सब्जेक्ट हैं और जितने भी चैप्टर हैं उनको अपने कॉपी में या अपने दीवार पर एक जगह चिपका दीजिए, ठीक है। और उसमें डिसाइड कर लीजिए कि ये चैप्टर इतना कम समय में कवर कर सकते हैं, ये चैप्टर बड़ा है तो इसको ज़्यादा टाइम है, ठीक है। तो अपने इस छः दिन के इस, इस शेड्यूल में पूरे छः दिन को एक, एक तारीख से लेकर पाँच तारीख तक, पाँच दिन के अंदर उन चीज़ों को पूरा अपने शेड्यूल वाइज लिख लीजिए। और ये चैप्टर इस दिन कवर करेंगे, इस चैप्टर इस दिन कवर करेंगे, इस चैप्टर को इतने घंटे में कवर करेंगे, इस टाइम के बीच में कवर करेंगे। इस तरीके से आप एक स्ट्रेटजी बना लीजिए। और वादा करता हूं दोस्तों, अगर इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हो बैक वगैरह की कोई बात ही नहीं आएगी और आपकी तैयारी बहुत धाकड़ तरीके से हो जाएगी। अब जिन स्टूडेंट्स को लगता है कि उनकी तैयारी नहीं हुई है, उन्हें नोट्स नहीं है, उनके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने इस नंबर पे कॉल करके आप नोट्स प्राप्त कर सकते हो और अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। अब मेरा बताने का यही मोटो है, जो आपको अच्छा लगे कि आपको परचेज करना है या नहीं, वो मेरा काम नहीं है। मैंने बता दिया कि अगर आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं है तो आप बेझिझक इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके आप परचेज कर सकते हो, अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकते हो। एक नॉर्मल कॉस्ट मैंने इसीलिए रखी है कि मात्र उन्नीस रुपये जो हर बच्चा प्रेफर कर सकता है, ये नहीं कि साढ़े तीन सौ या नहीं कि साढ़े चार सौ, ठीक है। तो बचे हुए पाँच दिन में भी आप बेहतर तरीके से कर सकते हो। और आज इकतीस तारीख है तो आज के दिन से आप पाँच दिन का और एग्जामिनेशन आप सभी का शेष रह जाता है, तो बहुत ही जल्दी आपका एग्जाम होने वाला है। तो अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से करिए और सारी अपडेट के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। कम टाइम बचा है तो सारी अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। जो भी फेक न्यूज होगी, जो भी एक्चुअल न्यूज होगी, सब टेलीग्राम पर दे दी जाएगी। तो चलिए आज का यह वीडियो आप सभी के साथ इतना ही था, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। साथ ही साथ अगर आप सभी अपनी भरपूर तैयारी को अच्छी तरीके से करना चाहते हैं तो मिक्स क्लास जो आपको साढ़े नौ बजे मिलेगी उसको जरूर ज्वाइन करिएगा। तो फिलहाल मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.